इस साला कप नम्द इंडियन प्रीमियर लीग में जो भी रॉयल चेलेंजर्स बेंगलूरू के फैन हैं उनकी हर सीजन यही हसरत रहती है इस लीग में आर्सी भी एक ऐसी फ्रेंचाइजी है जिसकी फैन फॉलोइंग समसे ज़्यादा ट्रस्ट वर्ती वानी चाती है टीम हरे या जीते फैन्स हमेशा उसके सपोर्ट में रही है इसके पीछे एक दो नहीं कई बड़े करण है लेकिन सबसे बड़ी निराशा की बात यह रही है कि आर्सी भी एक भी बात आईपियल का खिताब नहीं जीत पाई है इस लीग में आर्सी भी एक ऐसी टीम रही है जिसके पास दुन्या के विद्वनसक बल्लेवाजों में से एक क्रिस गेल और साउथ अफरीका के मिस्टर 360 डिग्री एवी डिवलियर्स जैसे खिलाडियों ने खूब धूम मचाया सिर्फ यही दोनों नहीं पहले सीजन से लेकर अब तक भारते टीम के रन मसीन कहे जाने वाले विराट कोली भी इस टीम के सितारे रहें लेकिन ऐसा क्या कारणड़ा है कि टीम एक भी सीजन में चैंपियन नहीं बन पाई है ऐसे में अब RCB के ही पुर्व विकेट कीपर बल्लेबाज पार्थी पटेल ने एक हैरान करने वाला खुलासा किया है बताया कि क्यों RCB की टीम अब तक खितावी जीत नहीं हासिल कर वाए RCB के लिए पार्थिप पटेल ने जो कहा है उसे काफी विवाद भी बढ़ सकता है पार्थिप पटेल ने RCB के लिए जो बात कहीं वो काफी हैरान करने वाली ये ऐसी बाते हैं जो ड्रेसिंग रूम से अक्सर बाहर नहीं आती पार्थिप का कहना है कि RCB कभी भी लीग में एक टीन के तौर पर नहीं खेल और इस फ्रेंचाइजी में कभी भी टीम कल्चर देखने को नहीं दिया विराट कोली हो या फिर क्रिस गेल या फिर एवी डिविलिजेर्स सभी के अपने माइल स्टोन ज्यादा महतपूर्ण इन तीनों बड़े खिलारियों के माइल स्टोन बहुत ज्यादा महतपूर्ण हैं और इनके पास जो स्टार्स का तमगा रहा है वह पूरी टीम पर हावी रहा यही कारण है कि इस फ्रेंचाइजी को अब तक सफलता नहीं मिल पाई पार्थी पटेल ने एक पॉड़कास्ट में कहा मैं भी आर्सीवी के लिए खेल चुका हूँ इस फ्रेंचाइजी में हमेशा स्टार्स को प्राक्टिम्ता दी गए इसमें टीम यही कोई भावना मुझे देखने को नहीं मिली जब मैं इस फ्रेंचाइजी में था तो टीम का मतलब सिर्फ विराट, गेल और डिविलियर्स तक ही सीमित था टीम कल्चर वहां कभी रही ही नहीं जिसके कारण यह IPL की ट्रॉफी नहीं जीत पाई पार्थी पटेल ने जो भी कहा है उसमें कहीं तक तक कुछ ना कुछ सचाई जरूर है लेकिन ऐसा भी नहीं है कि इस लीग में RCB की टीम ने हमेशा खराब ही खेल दिखाया टीम इस लीग में तीन सीजन में फाइनल में पहुँची थी लेकिन बदकस्मती से उसे तीनों ही बार runner-up बनकर संतोस करना पड़ा इस लीग में फ्रेंचाईजी आठ बार गुरूप स्टेज से बाहर हुई जबकि 6 मौके ऐसे रहे जब वह प्ले आप में पहुँचने में सफल रहे लेकिन उसकी जोली में IPL की ट्रॉफी एक बार भी नहीं आ सक इस वीडियो में फिलाल इतना ही खेल से जुड़ी आने खबरों के लिए बने रहे हमारे यानी NVT Sports के साथ